तो देखो बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को करते हैं। बेसिकली ये इरोडोव का क्वेश्चन है और ये इरोडोव के पार्ट वन वाला क्वेश्चन आप देखे होंगे कि मैंने कैसे सॉलिड स्फीयर का जो फील्ड कैलकुलेट किया था, तो वो आप डेरिवेशन देख लेना। अब इरोडोव के इस क्वेश्चन को हम सॉलिड स्फीयर का potential as a function of R calculate करने जा रहे हैं। तो ये इसका क्वेश्चन का पार्ट टू है। तो पार्ट टू में हमें किसी सॉलिड स्फीयर का पोटेंशियल, तो देखो मैं बहुत आसान तरीके से करता हूँ और आप इसको बेहतर तरीके से आ, कर लेना, समझ लेना। कभी-कभी स्कूल में डेरिवेशन में ये काम आता है। और हमें पोटेंशियल निकालना as a function of R, potential due to due to solid sphere. तो ये जो सॉलिड स्फीयर है, हमें इसका पोटेंशियल कितना होगा कैलकुलेट करते हैं। तो अगर मैं इसका पोटेंशियल देखूं तो सबसे पहले दे-, देखो, बात करो सेंटर से दूर जाओगे तो सेंटर से दूर जाओगे तो कई पॉइंट आएंगे। ये जो पॉइंट पी है वो आउटसाइड है, तो outside small R is greater than capital R, और ये डिस्टेंस स्मॉल आर है जो कि, और ये जो सेंटर है, फिर इस पॉइंट का नाम मैं पी रख देता हूँ, इस पॉइंट, ये जो पॉइंट है इसका नाम मैं क्यू रख देता हूँ, और small R is equal to capital R, और ये क्या है, सरफेस पर है, ठीक है। तो पहले इन दोनों पर निकालते हैं। तो सबसे पहले जो पॉइंट है फर्स्ट आउटसाइड, अगर देखोगे आउटसाइड ऑफ द स्फीयर, मतलब small R is greater than capital R, तो हम सबको पता है कि इस पूरे स्फीयर को, इस पूरे स्फीयर को, इस पूरे स्फीयर को पॉइंट मास बना दो, यहाँ पर पॉइंट मास बना दो, क्योंकि मैं ऐसा कर सकता हूँ न्यूटन सेल थियरी से। तो ये पूरा का पूरा जो स्फीयर है वो पॉइंट मास हो गया इस, इस तरह से, और ऐसे बिहेव करेगा कि जैसे सारा का सारा मास जो है वो इसी पॉइंट पर कॉन्सेंट्रेटेड है, दिस इज पॉइंट एम पर कॉन्सेंट्रेटेड है। तो ये जो पॉइंट है और ये यहाँ से आर डिस्टेंस पर पॉइंट पी है, तो अब एक पॉइंट मास का पोटेंशियल कितना होता है पॉइंट पी पर, वो फार्मूला लगा दो minus G M over small R. तो ये बेसिकली आसान था, बाहर में निकालना आसान है जो कि निगेटिव है, और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला मतलब वेरी करेगा V is proportional to minus one upon R का कर्व, मतलब जो नेचर होगा वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। तो इस तरह से ये कर्व वेरी करेगा। तो चलो सरफेस पे आ जाओगे तो एट सरफेस पे क्या कहानी है भाई, तो सरफेस पे अगर तुम देखोगे इसका, तो सरफेस पे निकालना जो है बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। तो एट सरफेस अगर तुम देखोगे, दूसरा एट सरफेस, तो सरफेस पे क्या हो जाएगा भाई, तो सरफेस पे अगर बात करोगे तो स्मॉल आर कैपिटल आर के इक्वल हो जाएगा, तो रख दो यहाँ पर पोटेंशियल एट सरफेस आ जाएगा minus G capital M over capital R, this is the potential at surface. तो ये सरफेस पे आ गया और ये आ जाएगा आउटसाइड। रही बात इनसाइड, तो चलो इनसाइड कैलकुलेट कर लेते हैं। तो अगर मैं इनसाइड आता हूँ तो अब यहाँ देखो ये जो सॉलिड स्फीयर है, अगर तुम इनसाइड बात करोगे तो चलो यहाँ से बात करोगे तो ये जो सरफेस था और ये पॉइंट पी अब यहाँ आ चुका, ठीक है। तो और ये वाला जो डिस्टेंस है inside, this distance, this distance I am taking the R. और तुम्हें अब क्या करना है, सरफेस से इस पॉइंट पर आ जाना, पी पॉइंट पर आ जाना। तो ये जो सरफेस का पोटेंशियल है वी एस है और पी पॉइंट का पोटेंशियल वी पी है, ठीक है। तो इन दोनों पॉइंट का तो हमें, हमारे पास जो बेसिक फंडामेंटल फार्मूला है पोटेंशियल का वो क्या है, potential difference d V is equal to minus dot product of d R. I hope कि ये सारा फार्मूला आपको पता होगा। और दोनों साइड इंटीग्रेट कर देते हैं और point electric field E one से डिस्टेंस आर वन, डिस्टेंस इसकी लिमिट जो जाती है, लिमिट वो जाती है आर वन से आर टू तक और पोटेंशियल वी वन से वी टू तक। तो आई होप कि ये फार्मूला आपको पहले से क्लियर होगा। तो अगर ये फार्मूला क्लियर है तो मैं इसको अब यहाँ अप्लाई करता हूँ। तो ध्यान रखना कि अगर अच्छे से इसको देखोगे तो सॉलिड स्फीयर है, तो सॉलिड स्फीयर है तो तुम्हारा जो पोजीशन वेक्टर है यहाँ से ये स्मॉल आर है और स्मॉल आर है तो ये आर वेक्टर इधर है, डी आर वेक्टर इधर है और जो ग्रेविटेशनल फील्ड होता है वो इधर है। तो थीटा कितना बना इन दोनों वेक्टर के बीच, 180 डिग्री। भाई ग्रेविटेशनल फील्ड हमेशा सेंटर की तरफ होगा, तो अगर ग्रेविटेशनल फील्ड हमेशा सेंटर की तरफ होगा तो, तो अगर इसको तुम देखोगे यहाँ से बेसिकली तो लिमिट यहाँ कहाँ से कहाँ तक जाएगी, हम ये बात सबको समझ में आ रहा होगा कि कैसे थीटा 180 होगा। तो जब थीटा 180 होगा तो अब मैं डी वी, डी वी यहाँ से डी वी और लिमिट लगाऊंगा मैं जो पोटेंशियल एट सरफेस पे था, तो पोटेंशियल एट सरफेस और potential at the point P is equal to ये माइनस साइन यहाँ आता है, तो ये माइनस साइन और इस माइनस साइन के E integral E D R cos 180 और एक माइनस साइन यहाँ से और यहाँ से डिस्टेंस जो आ जाएगा कैपिटल आर से स्मॉल आर, तो ये माइनस आर का प्लस हो गया, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड रख दो as a function of R रखो, तो इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड रखोगे तो G M over capital R, R की पावर क्यू स्मॉल आर, अरे भाई अभी ऊपर वो डिराइव किए हैं, और यहाँ रखोगे तो potential of the point P minus potential of surface, ये बस इसी को सॉल्व कर लेना है, कैपिटल आर से स्मॉल आर तक लिमिट जाएगा और पोटेंशियल एट पॉइंट पी हमें दिखने लगेगा। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ से पोटेंशियल एट सरफेस रखोगे तो potential at point P, potential at surface minus G M over ऊपर निकाले हो कैपिटल आर आ जाएगा, और यहाँ से जी एम आर की पावर क्यू कॉमन आ गया और आर स्क्वायर इंटीग्रेट हो गया, तो ये आर स्क्वायर टू बचा और ये लिमिट जाएगा कैपिटल आर से स्मॉल आर। तो फाइनली जब इसको थोड़ा और अच्छे से सिंप्लीफाई करोगे तो देखो कितना आता है। तो यहाँ से तुम देखोगे तो potential at the point P और ये इधर आ जाए, माइनस माइनस प्लस हो गया, इधर आ गया तो अगेन माइनस हो गया, तो G M over capital R और ये प्लस जी एम G M small R square upon two R की पावर क्यू और minus G M capital R square और इधर आ जाएगा टू आर की पावर क्यू। तो फाइनली थोड़ा सा और इसको हार्ड वर्क करके अगर मैं सॉल्व करूँ तो two times G M over two R यहाँ बच जाएगा और इधर बच जाएगा plus G M small R का स्क्वायर टू आर की पावर क्यू और माइनस इधर बच जाएगा G M over two R की पावर टू आर बच जाएगा ना यहाँ, ठीक है, आर स्क्वायर आर तो टू आर। तो अब अब इसको जोड़ लोगे, फाइनली इसको यहाँ से ऐड करोगे तो पोटेंशियल ऑफ पॉइंट पी जो दिखेगा वो minus three G M over two R R यहाँ बचेगा और इधर बचेगा plus G M small R square over capital R की पावर क्यू टू आर। तो एक काम करते हैं, इस वाले फ्रैक्शन में आर स्क्वायर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अगर मैं आर स्क्वायर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करूँ तो potential at point P equal to minus three G M R का स्क्वायर और यहाँ देखिएगा टू आर की power Q plus G M R का स्क्वायर और ये आ जाएगा टू आर की पावर क्यू। तो यहाँ से माइनस जी एम और टू आर की पावर क्यू मैं कॉमन ले लेता हूँ, तो जो ब्रैकेट में बचेगा तो वो बचेगा, देखो वो बचेगा माई यहाँ से थ्री थ्री टाइम्स आर की पावर क्यू और माइनस स्मॉल आर स्क्वायर, और यही एक्सप्रेशन हमें चाहिए था और इसी इस, इसी एक्सप्रेशन का नाम है potential at the point P inside as a function of R. तो आई होप कि आपको बहुत मज़ा आया होगा, समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा इसका एनालिसिस करें, ग्राफ वगैरह, तो अगर ग्राफ वगैरह तो इसका एनालिसिस करके देखोगे तो, तो potential at centre, potential at centre जो होता है R is equal to zero हो जाएगा। तो potential at centre R is equal to zero रखोगे तो माइनस थ्री बाई टू और जी एम ओवर आर बचेगा यहाँ से, ठीक है। R is equal to zero रखोगे तो ये आर क्यू आर यहाँ से ये स्क्वायर वाला टर्म है तो ये स्क्वायर है, ठीक है, तो ये स्क्वायर वाला टर्म ये यहाँ ये बचेगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो है और three by two minus G M over capital R अगर ये लेते हो तो थ्री बाई टू और ये है पोटेंशियल एट सरफेस, तो पोटेंशियल एट सेंटर जो होता है वो मैक्सिमम होता है मैग्नीट्यूड में और उसकी वैल्यू थ्री बाई टू सरफेस पे होती है। और बहुत ज़्यादा दूर जाओगे इन्फिनिटी पे तो जीरो टेंड करेगा। तो अगर मैं ग्राफ बनाता हूँ तो ग्राफ कैसा आएगा, तो चलो इसका हम एक अच्छा सा ग्राफ प्लॉट करते हैं। तो अगर मैं ग्राफ बनाऊं पोटेंशियल का डिस्टेंस आर के वेरिएशन का, तो ये ग्राफ कुछ ऐसा आता है। तो यहाँ पे अगर तुम ग्राफ बनाओगे, यहाँ ग्राफ मैं नीचे बनाता हूँ जिससे आपको बेहतर तरीके से थोड़ा सा फील आएगा अच्छा वाला। तो ये जो ये जो ग्राफ है इसको मैं यहाँ नीचे बनाता हूँ।
तो ये अब मैं यहाँ से तुम देखोगे ये जो ग्राफ है एक्चुअली पोटेंशियल क्या है भाई, एक निगेटिव क्वांटिटी है यहाँ से। तो ये जो ग्राफ है बेसिकली यहाँ से, यहाँ से ये नीचे भी ये स्ट्रेट लाइन में इधर भी बना देता हूँ, तो ये ग्राफ इधर ये नीचे यहाँ पे जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ से इस वाले ग्राफ को चलो, तो इधर है पोटेंशियल प्लस बी और इधर पोटेंशियल है माइनस बी। हम सबको पता है जब आर की वैल्यू जीरो है, ध्यान रखना क्या करें हम, यहाँ सेंटर से, यहाँ सेंटर है तो सेंटर से मैं कहाँ जा रहा हूँ, दूर, कहाँ कितना दूर, सेंटर से मैं जा रहा हूँ इन्फिनिटी को, आर टेंड करता है इन्फिनिटी को, और ये क्या है भाई, ये कैपिटल आर है। तो मैं यहाँ से ऐसे ऐसे इस रास्ते से जाता हूँ, ठीक है। तो मैं पोटेंशियल की वेरिएशन नोट डाउन करूँगा। तो ये जो ग्राफ आता है तो उस ग्राफ का जो नेचर होता है तुम देखोगे तो ये ग्राफ सेंटर पर सबसे ज़्यादा मैक्सिमम थी पोटेंशियल, फिर ये घटेगी सरफेस पे आके अगेन यहाँ से सरफेस पे थोड़ा सा कम होगी और फिर वो कुछ ऐसा आता है, ऐसे सरफेस के बाद ऐसे वेरी करने लगता है, क्योंकि यहाँ पर ये जो वेरिएशन है वो तुम देखोगे as a function potential at a function of R minus G M over two R की पावर क्यू और यहाँ से three times R square minus small R square. तो क्या अभी इन साइड जब देखोगे तो इन साइड, तो इन साइड पैराबोलिक नेचर है, तो पैराबोलिक नेचर है, तो ये जो पैराबोलिक नेचर है इन साइड, तो ये जो पॉइंट है वो सेंटर है और सेंटर पे जो है three by two potential at surface पे है। और ये जो पॉइंट है जहाँ से ये थोड़ा सा और कम हुआ है, ये ग्राफ का नेचर बदला है, ये सरफेस है और सरफेस पे माइन सरफेस पे जो पोटेंशियल है वो minus G M over capital R है। और उसके बाद यहाँ पर देखोगे तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है और ये आउटसाइड है, तो स्मॉल ये outside small R is greater than capital R का ग्राफ है और minus G M over small R. तो ये अलग अलग पॉइंट है, ये आउटसाइड है, ये सरफेस, ये जो पॉइंट है इनसाइड है ये सब, और ये जो पॉइंट है ये पॉइंट दिस पॉइंट सरफेस पर है। तो आई होप कि ये ग्राफ आपको बेहतर तरीके से, ये जो पॉइंट है आर टेंड टू इन्फिनिटी तो भी टेंड टू जीरो, तो ये तो फाइनली आई होप कि ये पूरा अच्छे से ग्राफ समझ में आ गया होगा। और अगर मेरे वीडियो मेरे कंटेंट बहुत मेहनत से बनाता हूँ मेरे भाई, तो हार्ड वर्क को रिस्पेक्ट करते हो तो give the like, thumbnail, subscribe and support. Your support is very important for us. Thanks for watching this video. Take care, bye bye.